हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी kanuni jankari में। आज हम बात करेंगे CrPC की धारा 399 के बारे में। यदि आप CrPC से रिलेटेड पिछला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको CrPC का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं CrPC की धारा 399 के बारे में। ये कहती है कि सेशन न्यायालय की पुनर्निरीक्षण की शक्तियां, जो सेशन न्यायालय है उसको भी पुनर्निरीक्षण शक्तियां प्राप्त हैं, यानी कि रिवीजन की शक्तियां जो है सेशन न्यायालय को भी है, निगरानी की शक्तियां जो है सेशन न्यायालय को भी है। पुनर्निरीक्षण को हम तीन शब्दों में बोल सकते हैं कि निगरानी भी बोल सकते हैं, पुनर्निरीक्षण तो बोल ही रहे हैं, और रिवीजन भी बोल सकते हैं। तो इस प्रकार से तीन नाम इसके हैं। जो है हिंदी नाम यदि पुनर्निरीक्षण है तो उर्दू नाम निगरानी है और अंग्रेजी में इसको रिवीजन कहते हैं। तो हम क्या पढ़ रहे हैं, पुनर्निरीक्षण की जो शक्तियां हैं वो सेशन न्यायालय को किस प्रकार से हैं, CrPC की धारा 399 में बताया गया। ये बता दिया गया नंबर एक, ऐसी किसी कार्रवाई के मामले में जिसका अभिलेख सेशन न्यायालय ने स्वयं मंगाया है वह उन सभी या किन्हीं शक्तियों का प्रयोग कर सकता है जिसका प्रयोग 401 की धारा की उपधारा 1 के अधीन उच्च न्यायालय कर सकता है। यानी कि उच्च न्यायालय को जो शक्तियां प्रदान की गई हैं वो CrPC की धारा 401 में प्रदान की गई हैं और सेशन न्यायालय को जो शक्तियां प्रदान की गई हैं वो CrPC की धारा 399 के अंतर्गत प्रदान की गई हैं। ये शक्तियां बिल्कुल वैसी की वैसी ही हैं जैसी कि उच्च न्यायालय को हैं। उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट को जो 401 में शक्तियां प्रदान की गई हैं वो सेशन न्यायालय को 399 में प्रदान की गई हैं। इसलिए यहाँ पर ये लिख दिया गया है क्या कि जैसी शक्तियां 401 में उच्च न्यायालय को हैं वैसी शक्तियां 399 में सेशन कोर्ट को हैं। अब अगला पॉइंट क्या लिख दिया गया कि जहां सेशन न्यायालय के समक्ष पुनर्निरीक्षण के रूप में कोई कार्रवाई उपधारा 1 के अधीन प्रारंभ की गई है वहां 401 की उपधारा, 401 की उपधारा कौन सी होगी, जो उच्च न्यायालय को शक्तियां प्रदान की गई है ना वो, तो 401 की उपधारा 2, 3, 4, 5 के उपबंध जहां तक हो सकें ऐसी कार्रवाइयों को लागू होंगे और उक्त उपधाराओं में उच्च न्यायालय के प्रति निर्देश का अर्थ यह लगाया जाएगा कि वे सेशन न्यायालय के प्रति निर्देश हैं। यानी कि कुल मिला के ये समझ लो कि 399 और 401 बिल्कुल एक ही है धारा, लेकिन अंतर सिर्फ इतना है कि 399 में जो है सेशन कोर्ट को अधिकार दिए गए हैं और 401 में जो है वो उच्च न्यायालय को यानी कि हाई कोर्ट को अधिकार दिए गए।
है ना। अब सेशन न्यायालय का जो बात है, इसमें लिख दिया गया है ना कि उपधारा मतलब 401 की उपधारा 2, 3, 4 जो है और 5 इस प्रकार से लागू होगी जैसे कोई जो है सेशन न्यायालय को लागू होती है। तो कुल मिला के 401 को उठा लो, मतलब धारा 401 को उठा लो CrPC की, उसकी उपधाराएं 2, 3, 4, 5 को उठा लो, उसमें जहाँ जहाँ उच्च न्यायालय लिखा है वहाँ वहाँ सेशन न्यायालय लिख करके पढ़ लो। यही वाली बात यहाँ पर लिखी गई। अब एक बात और दे दी गई, पॉइंट नंबर 3 ये लिख दिया गया है कि जहां किसी व्यक्ति द्वारा उसकी ओर से पुनर्निरीक्षण के लिए सेशन न्यायालय में कोई आवेदन किया जाता है, वहां ऐसे व्यक्ति के संबंध में सेशन न्यायालय का विनिश्चय अंतिम माना जाएगा और ऐसे व्यक्ति की प्रेरणा पर पुनर्निरीक्षण के रूप में कार्रवाई उच्च न्यायालय में या किसी अन्य न्यायालय में की जा सकती है। यानी कि उच्च न्यायालय उस कार्रवाई को ग्रहण कर सकता है यदि पुनर्निरीक्षण के मामले में यदि सेशन कोर्ट ने कोई अपना फैसला सुना दिया है तो उच्च न्यायालय उस उस बात को लेकर के अपना मामला सुना सकता है। यानी कि उच्च न्यायालय को इसमें जो है उच्च न्यायालय का के बारे में लिख दिया गया है ना कि उच्च न्यायालय या किसी अन्य न्यायालय के द्वारा ऐसी जो है ग्रहण की जा सकती है पुनर्निरीक्षण याचिका जो सेशन न्यायालय ने विनिश्चय कर दी है। यदि उससे कोई व्यक्ति दुखी है तो वो उच्च न्यायालय में जा सकता है। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया CrpC की धारा 399 के बारे में। यदि आप CrPC से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको CrPC का अगला वीडियो भी मिलेगा। आईपीसी, CrPC और भारतीय संविधान के संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।